जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। अगर आप सभी bsf tradesman का एग्ज़ाम दिए थे, मेरी बात को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अगर आप सभी bsf tradesman का एग्ज़ाम दिए थे जो कि 2023 की भर्ती थी, ठीक है, अगर आप नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं bsf tradesman की, तो आप सभी वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप पुराने भर्ती के अभ्यर्थी हैं तो भी आप सभी वीडियो देखिएगा, क्योंकि आप सभी का नंबर यहाँ पर शो कर दिया गया है, ठीक है। अभी आप सभी यहाँ पर देख रहे होंगे कि हम इसे बीएसएफ की ऑफिशियली साइट से एक बच्चे का डाउनलोड करके निकाले हुए हैं। इस बच्चे का आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर उसका यहाँ पे इस मतलब किस पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था। देखिए यहाँ पे कांस्टेबल ट्रेडमैन 2023 वाली भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई किया गया था, जो कि बीएसएफ की भर्ती में, ठीक है। उसके बाद नेम ऑफ पोस्ट, इस बच्चे ने कुक के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था। और नेम ऑफ एग्जामिनेशन जो कि रिटर्न एग्जामिनेशन जो कि सीबीटी के माध्यम से हुआ था। आप सबको पता होगा कि आपका bsf tradesman का जो एग्जाम था वो ऑनलाइन माध्यम से कंडक्ट करवाया गया था। उसी प्रकार से Marks आउट ऑफ 100, ठीक है, 100 नंबर में से इस बच्चे का यहाँ पे उनचास पॉइंट फाइव जीरो फोर इतना नंबर इसको मिला हुआ था, ठीक है। आप भी यहाँ पे नंबर चेक कर सकते हैं कि bsf tradesman 2023 वाली भर्ती में आप एग्जाम दिए थे तो आपका उसमें आपको कितना नंबर उसमें मिला था, यह चीज़ें आप सभी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप समझाने वाला हूँ और लास्ट में बात करूँगा, लास्ट में मैं यह बात करूँगा कि bsf tradesman की अब भर्ती जो है कब देखने को मिलेगी, क्योंकि अब पुरानी भर्ती का पूरा कहानी खत्म। बात करें यहाँ पे इसका पुरानी भर्ती का लास्ट में बचता है नंबर, और नंबर भी देखिए यहाँ पे शो कर दिया गया है। अब यहाँ पे पुरानी वाली भर्ती का पूरा कहानी खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे नई भर्ती के बारे में, ठीक है। लेकिन हम बात कर लेते हैं उससे पहले कि आप सभी अपना नंबर कैसे चेक कर सकते हैं अगर आपने 2023 में एग्जाम दिया है तो। आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है और वहाँ पर आपको सर्च कर देना है बीएसएफ लिख के। अभी जैसे आप सभी यहाँ पर बीएसएफ लिख के सर्च करेंगे तो आपको फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक कर देना है, B S F dot government job in पर, ठीक है। जैसे आप सभी इस पर क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने इस टाइप का फेस आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। आपको ऊपर चलना है, इसे आना है। यहाँ पर देखिए आप सबको एक कैंडिडेट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अभी जैसे यहाँ पे कैंडिडेट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने मल्टीपल ऑप्शन आ जाएंगे। आप सभी फॉर्म जब अप्लाई किए थे bsf tradesman का, उसमें आप सभी जो भी ईमेल आईडी दिया था, जिस भी ईमेल आईडी का आपने फॉर्म भरते समय यूज किया था, आपको उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर लिख देना है। यहाँ पर अपना जो भी पासवर्ड आपने बनाया होगा उस पासवर्ड को यहाँ पर लिख देना है। आपको इस पर इस बॉक्स पर क्लिक करके उसके बाद आप सभी को यहाँ पर नीचे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप सभी के सामने दूसरा इंटरफेस आ जाएगा। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिल कर लेते हैं, फिर मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। अभी जैसे आप सभी यहाँ पर क्लिक करेंगे लॉगिन वाले ऑप्शन पर तो आप सभी के सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको इस कट वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। अभी जैसे आप सभी यहाँ पर कट वाले आइकन पर क्लिक कर देते हैं तो आप सभी के सामने इस टाइप का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप सभी इसको चेकआउट कर सकते हैं। आप सभी जो भी फॉर्म बीएसएफ में भरे होंगे आपको यहाँ पर सामने दिख जाएगा। लेकिन इस बच्चे ने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्म ही फिलअप किया है, ठीक है, जो कि छब्बीस मार्च दो हज़ार तेईस को इन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था। उसी प्रकार से हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको एक एक्शन का बटन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अभी जैसे आप सभी इस पर क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। और आपको एक बात याद रखना है कि आपको उसी भर्ती के सामने एक्शन वाले बटन पर क्लिक करना है जिस भर्ती का आप सभी यहाँ पर रिजल्ट चेक करना चाहते हैं, ठीक है।
bsf tradesman 2023 यहाँ पे लिखा होगा, आप सभी इसको देख लीजिएगा, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई किए थे वो लिखा रहेगा, ठीक है, आपको देख लेना है। यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है व्यू पोस्ट डिटेल का, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है प्रिंट पोस्ट डिटेल का, और तीसरा ऑप्शन है प्रिंट एडमिट कार्ड का। आप सभी का लास्ट एडमिट कार्ड जो रहा होगा आपको दिख जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए नीचे यहाँ पर चौथा ऑप्शन अभी यहाँ पे आ चुका है जो कि बोल रहा है प्रिंट रिजल्ट का, ठीक है। आपको इसी प्रिंट वाले रिजल्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अभी जैसे आप सभी यहाँ पर प्रिंट वाले रिजल्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बीएसएफ का लोगो लगा हुआ दोनों तरफ, और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है साफ साफ, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए रिजल्ट शीट यहाँ पे लिखा गया और यहाँ पे लिखा गया बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है। मतलब अगर बात करें यहाँ पे सिंपल भाषा में तो बीएसएफ की तरफ से भी आप सबका रिजल्ट यहाँ पे जारी किया जाता है कि आपने कितना नंबर इन पाया है अपनी भर्ती में, ठीक है। ये चीज़ें बीएसएफ की तरफ से यहाँ पे बताई जाती हैं। अब हम चलते हैं, आपको दिखा देते हैं क्या क्या इसमें बताया गया है, ठीक है। मैं कुछ पर्सनल डिटेल है उसको मैं हाइड करता हूँ और जो कुछ यहाँ पे बताया गया है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। देखिएगा आप सभी यहाँ पर आपको एप्लीकेशन आईडी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आप सभी यहाँ पर देखिएगा, आप सभी को यहाँ पर रोल नंबर आपको अपना देखना मिल जाएगा, नेम ऑफ कैंडिडेट, आप सभी कैंडिडेट का मतलब आपका नाम जो है आपको देखने को मिल जाएगा, फादर नेम देखने को मिल जाएगा, मदर नेम देखने को मिल जाएगा, आपकी कैटेगरी क्या है वह देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसी साथ में जैसे आप सभी यहाँ पर नीचे आएंगे तो मैं इसको यहाँ पर थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई पड़े, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे और क्या कुछ बताया गया है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर बात करें, नीचे अब ऑप्शन दिया गया है, ये देखिए name of advertisement, BSF tradesman की भर्ती थी तो 2023 की भर्ती थी, और पोस्ट है यहाँ पे वाशरमैन, और रिटर्न एग्जाम देखिए सीबीटी हुआ था, और रिटर्न एग्जाम में कितना नंबर पाया बंदे ने, 74 नंबर बंदे ने पाया है, मतलब बच्चे ने 74 नंबर अपनी मेहनत से लेकर आया है, ठीक है। अभी देखो क्या होता है कि आप सभी यहाँ पर अपना एग्जैक्ट नंबर पता कर सकते हो कि आखिर कितना नंबर हमने बीएसएफ ट्रेडमैन का एग्जाम तो दिया था, आप पीडीएफ केवल चेक किए थे हमारा नाम है या फिर नहीं है, आपका नाम उसमें नहीं था, लेकिन आप पेपर में कितना नंबर पाए थे ये कैसे पता चलेगा? ये ऐसे पता चलेगा कि बीएसएफ ने यहाँ पे आपके नंबर जारी कर दिए हैं, ठीक है। आप अपना नंबर इसी प्रकार से चेक कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नई भर्ती के बारे में, क्योंकि ये अभी तक जो ये लास्ट bsf tradesman की 2023 वाली भर्ती का ये लास्ट रिजल्ट है। अब इसके बाद इसका कोई भी रिजल्ट यहाँ पर नहीं आएगा। अब इस भर्ती की कहानी खत्म हो गई, ठीक है, समाप्त हो गई भर्ती। अब यहाँ पर 2024 की नई भर्ती देखने को आपको कब मिलेगी इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए अभी तक बीएसएफ ट्रेडमैन की 2024 की नई भर्ती का शॉर्ट नोटिस जारी हुआ था, जिसमें बताया गया था 2140 पदों पर भर्ती आ रही है, ठीक है। ये बातें आपको पता भी होंगी, ये बातें कही, कही जा रही थी, लेकिन अभी मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि इसकी भर्ती जो है वो आप सभी को देखने को अब आगे आने वाले 15 दिन के अंदर आप सभी को भर्ती देखने को मिल जाएगा। आगे आने वाले 15 दिन के अंदर ही आप सभी को बीएसएफ ट्रेडमैन 2024 की नई भर्ती देखने को मिलने वाली है। आप एक बात रखना, अगर आप इस भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आपका भी सिलेक्शन इसमें होगा, या फिर आप सभी पिछली भर्ती से किसी कारणवश वंचित रह गए, आपका नंबर कम आया था, तो आप इस भर्ती की तैयारी कर सकते हैं। 2024 में आप सभी को भर्ती देखने को मिलेगी और इस चैनल के माध्यम से आपको भर्ती की तैयारी करवाई जाती है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप कर सकते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको सारी जानकारी दी जाती है।
भर्ती से जुड़ी जानकारी मिलती है, साथ में आपको टाइम टू टाइम यहाँ पे क्लासेस भी चलाई जाती हैं समय आने पर, ठीक है। तो इसलिए आप सभी BSF tradesman की अगर तैयारी करना चाहते हैं तो आप सभी जुड़ सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस चैनल के माध्यम से सारी जानकारी दी जाती है। BSF tradesman बता बता दिया, अब की बार जो है 2024 में जो नई भर्ती आएगी, इस भर्ती में आप सभी का पहले यहाँ पे एग्जाम होगा, ठीक है। उसके बाद आप सभी का यहाँ पे पीईटी और पीएसटी होगा, मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आप सभी का होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। बाकी जो भी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना। और भर्ती आपको 15 दिन के अंदर देखने को मिलने वाला है। 15 दिन के अंदर आप सभी को 2024 की BSF tradesman की नई भर्ती देखने को मिलने वाला है। तैयारी आप सभी बनाए रखिए। डॉक्यूमेंट भी आप सभी यहाँ पे इकट्ठा कर लीजिए। अगर आपको डॉक्यूमेंट की स्पेशल वीडियो चाहिए, कमेंट कर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम आप सबके लिए स्पेशल वीडियो जरूर लेकर आएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई भर्ती और नई अपडेट से। तब तक ले जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।